हेलो दोस्तों, मेरा नाम Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. CTET notification का इंतज़ार करने वाले सभी छात्रों के लिए बहुत ही अच्छी खबर आ गई है। दोस्तों 20 जुलाई से आपके आवेदन शुरू होने वाले हैं। आपको सारी जानकारी बिल्कुल डिटेल में दी जाएगी। आपके सामने खुला हुआ है दोस्तों सीटेट का ऑफिशियल वेबसाइट, जो कि है C TET dot N I C dot in. CTET की वेबसाइट पर दोस्तों आप यहाँ देखेंगे एक नया नोटिस है और ये नोटिस किससे संबंधित है सबसे पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ। ये नोटिस दोस्तों वेबसाइट पर जारी हुआ था 21 जून को और इसमें ये बताया गया है कि सीटेट का सर्टिफिकेट अब लाइफ टाइम मान्य रहेगा। तो पहले जो सीटेट के सर्टिफिकेट सात सालों के लिए वैलिड होते थे, अब इसे लाइफ टाइम कर दिया गया है। और जो पुराने सर्टिफिकेट हैं, चाहे वो किसी भी साल का हो, सभी सर्टिफिकेट को लाइफ टाइम कर दिया गया है। साथ ही साथ ये भी बताया गया है कि आपको कोई नया सर्टिफिकेट इशू नहीं किया जाएगा। अगर आपके पुराने सर्टिफिकेट एक्सपायर हो गए हैं तो आपको कोई उसकी जगह पर नया सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा, बल्कि वही सर्टिफिकेट अब आपका लाइफ टाइम रहेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए बता दी गई हैं। तो अब आपको हर बार सीटेट का परीक्षा नहीं देना पड़ेगा, झंझट आपका समाप्त हो जाएगा। अगर आप एक बार सीटेट पास कर लेते हैं या पहले से ही पास हैं तब तो टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। और आज की जो सबसे बड़ी अपडेट है वो ये है कि सीटेट के लिए 20 जुलाई से शुरू होने वाले हैं ऑनलाइन आवेदन। तो काफ़ी समय से सीटेट के नोटिफिकेशन की चर्चाएं चल रही थी। 20 जून से लगातार नोटिफिकेशन पर खबरें आ रही थी कि आज आएगा, कल आएगा, परसों आएगा, लेकिन अब फाइनली खबर आ गई है ऑथेंटिक रूप से कि 20 जुलाई से आवेदन शुरू होने वाले हैं। सीबीएसई की ओर से केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी central teacher eligibility test CTET 2021 के आवेदन की तैयारी पूरी हो गई है। 20 जुलाई को इसका नोटिफिकेशन आएगा और उसी दिन से आवेदन शुरू हो जाएंगे। अब इसका एग्ज़ाम कब होगा ये 20 जुलाई को ही पता चलेगा नोटिफिकेशन के साथ, या फिर हमें इसकी जानकारी पहले ही मिल जाती है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। नोटिफिकेशन फॉर्म वगैरह अवेलेबल होगा C TET dot N I C dot in की वेबसाइट पर, जो कि मैंने आपको कुछ देर पहले दिखाया। सीटेट में दोस्तों दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन होता है प्राइमरी लेवल का टीचर बनने के लिए, यानी क्लास वन टू फाइव के लिए, और पेपर टू होता है जूनियर लेवल का शिक्षक बनने के लिए, यानी क्लास सिक्स टू एट के लिए। अगर बात करें एलिजिबिलिटी की, कौन-कौन सीटेट का फॉर्म भर सकता है, तो आपने बीटीसी किया है, डीएलएड किया है, बीएड किया है, बीएलएड किया है, कोई भी कोर्स अगर आपने किया है ट्रेनिंग का तो आप सीटेट का फॉर्म भर सकते हैं, चाहे वो पेपर वन हो या पेपर टू हो, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है। साथ ही साथ फाइनल ईयर अपीयरिंग वाले छात्र भी सीटेट में एलिजिबल होते हैं, तो इसको भी लेकर आपको परेशान नहीं होना है। अगर आप डीएलएड कर रहे हैं, फर्स्ट ईयर आपका कंप्लीट हो गया है, रिजल्ट आ गया है, आप सेकेंड ईयर में हैं, थर्ड सेमेस्टर में या फोर्थ सेमेस्टर में, तो आप सीटेट का फॉर्म भर सकते हैं और आपका सर्टिफिकेट मान्य भी रहेगा। बात करें सीटेट के एग्ज़ाम पैटर्न की, तो पेपर वन हो या पेपर टू हो, 150 क्वेश्चन आता है और 150 में जो सामान्य वर्ग के अभ्यर्थी हैं उनको 90 नंबर लाना होता है परीक्षा पास करने के लिए, और जो रिजर्व कैंडिडेट हैं, चाहे वो ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, उनको बयासी नंबर लाना होता है। सीटेट पेपर वन की बात करें तो पांच सब्जेक्ट होगा, हर सब्जेक्ट से तीस तीस क्वेश्चन आएगा, तो 150 क्वेश्चन होगा, 150 नंबरों का। कोई भी नेगेटिव मार्किंग ना होती थी और ना ही इस बार होगी। जो पांच सब्जेक्ट हैं वो कौन कौन से सब्जेक्ट हैं, तो बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र, उसके बाद है भाषा एक और उसके बाद है भाषा दो। भाषा एक और भाषा दो में आपके पास ऑप्शन होता है कुल 20 विषयों में से कोई भी दो विषय आप एक भाषा एक के रूप में और एक भाषा दो के रूप में चुन सकते हैं, जिसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, हिंदी है, इंग्लिश है, संस्कृत, उर्दू, बंगाली, मराठी। तो इनमें से आपको कोई भी दो विषय एक भाषा एक के रूप में और एक को भाषा दो के रूप में चुनना होता है। उसके बाद गणित और पर्यावरण, ये कंपलसरी सब्जेक्ट हैं। बात करें पेपर टू की, तो इसमें भी बाल विकास से तीस सवाल आएंगे, भाषा एक और भाषा दो से भी यहाँ पर तीस तीस सवाल आएंगे, जो भी आप सेलेक्ट करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो चौथा सब्जेक्ट होता है वो आप जो भी चुनेंगे उससे साठ सवाल आएंगे और इसका चुनाव आपके ग्रेजुएशन के आधार पर होता है। यहाँ पर आप गणित विज्ञान या फिर सामाजिक विज्ञान में से कोई भी एक चुनते हैं और जो भी आप चुनेंगे वहाँ से साठ सवाल पूछे जाएंगे। तो कुल डेढ़ सौ सवाल पेपर वन में भी आता है और डेढ़ सौ सवाल पेपर टू में भी आता है। बाकी दोस्तों आप लोग अपनी तैयारी में जुड़ जाइएगा। सीटेट से संबंधित आपके मन में कोई भी सवाल हो, योग्यता को लेकर, एग्जाम पैटर्न को लेकर, सीटेट के बाद नौकरी कैसे मिलती है, सीटेट पास कैसे किया जा सकता है, सीटेट के बाद कहां-कहां अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं और सीटेट का सर्टिफिकेट किन-किन राज्यों में मान्य है, कोई भी सवाल है आपके तो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, आपके सभी सवालों का जवाब अगले वीडियो में दे दिया जाएगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए ताकि आपको हमारे सभी वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thanks for watching.